हेलो दोस्तों, welcome to today exam. दोस्तों आज है 13 जनवरी 2021। तो आज के इस वीडियो में हम 13 जनवरी 2021 तक जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs के सवाल बनेंगे उन सभी सवालों को इस वीडियो में विस्तार से समझेंगे। इसलिए दोस्तों आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और 13 जनवरी 2021 के सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs के सवालों को जरूर याद करें। और दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में एक सवाल आपसे भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको comment बॉक्स में लिखकर बताना है। इसलिए दोस्तों आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और सभी सवालों को जरूर याद करें। तो दोस्तों देखते हैं आज का पहला सवाल। पहला सवाल है, किस राज्य ने भ्रमण सारथी योजना की शुरुआत की है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी हाल ही में असम राज्य के मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल है जिन्होंने महिलाओं और बुजुर्गों के लिए भ्रमण सारथी योजना की शुरुआत की है। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने? असम राज्य के मुख्यमंत्री ने, जिनका नाम क्या है? सर्बानंद सोनोवाल। और किस योजना की शुरुआत की है? भ्रमण सारथी योजना। और दोस्तों आपको बताते हैं कि भ्रमण सारथी योजना के अंतर्गत असम में महिलाओं और बुजुर्गों के लिए 25 खास नई बसें चलाई जाएगी जिसमें ये मुफ्त सफर कर पाएंगे। लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि ये अभी तक बसें हैं जो असम के गुवाहाटी शहर में ही चलाने की मंजूरी मिली है। किस शहर में? गुवाहाटी शहर में। अगला दूसरा सवाल है, राष्ट्रीय युवा दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी, यानी 12 जनवरी को हर साल राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 12 जनवरी को। और इस दिवस को स्वामी विवेकानंद के जन्म दिवस को मनाने के लिए हर साल मनाया जाता है। और इस दिवस की शुरुआत है वो साल उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी। कब हुई थी? साल उन्नीस सौ चौरासी में। तो दोस्तों हर साल राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? युवा दिवस 12 जनवरी को। अगला तीसरा सवाल है, 26वें कोलकाता अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव की उद्घाटन फिल्म कौन सी होगी? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी, यानी अपूर्व संसार है वो छब्बीसवें कोलकाता अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव की उद्घाटन फिल्म होगी। कौन सी फिल्म होगी? अपूर्व संसार। और दोस्तों इस फिल्म महोत्सव में 45 देशों की 131 फिल्मों को 13 जनवरी 2021 को दिखाया जाएगा। कितनी फिल्मों को? 131। और कितने देशों की? 45 देशों की। इसी प्रकार अगला सवाल है, नासा द्वारा आयोजित ऐप डेवलपमेंट चैलेंज के भारतीय विजेता कौन बने हैं? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी आर्यन रंजन है जो मून टू मार्स नासा द्वारा आयोजित ऐप डेवलपमेंट चैलेंज को जीतने वाले भारतीय विजेता बने हैं। कौन बने हैं? नासा द्वारा डेवलपमेंट ऐप डेवलपमेंट चैलेंज के विजेता आर्य रंजन।
और दोस्तों आपको बता दें कि नासा का मुख्यालय है वो है अमेरिका के वॉशिंगटन डीसी में और नासा की स्थापना हुई थी साल उन्नीस सौ अट्ठावन को। कब हुई थी नासा की स्थापना? उन्नीस सौ अट्ठावन को। और इसका मुख्यालय कहाँ है? वॉशिंगटन डीसी में। तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन ए है वो सही जवाब हो जाएगा, यानी आर्यन रंजन है जो नासा द्वारा आयोजित ऐप डेवलपमेंट चैलेंज को जीतने वाले भारतीय विजेता बने हैं। इसी प्रकार अगला सवाल है, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल यानी सीआरपीएफ के 28वें महानिदेशक कौन बने हैं? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी यानी सुबोध कुमार जायसवाल हैं जो केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के 28वें महानिदेशक बने हैं। कौन बने हैं? सुबोध कुमार जायसवाल। और दोस्तों आपको बता दें कि सुबोध कुमार जायसवाल हैं वो वर्तमान में केंद्रीय सुरक्षा बल के महानिदेशक राजेश रंजन की जगह लेंगे। किसकी जगह लेंगे? राजेश रंजन की। और दोस्तों अब बात आती है सीआरपीएफ यानी केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल की। तो केंद्रीय सुरक्षा औद्योगिक सुरक्षा बल की स्थापना है वो कब हुई थी? 10 मार्च उन्नीस सौ उनसत्तर को। कब हुई थी केंद्रीय सुरक्षा बल की, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल की स्थापना? 10 मार्च उन्नीस सौ उनसत्तर को। तो दोस्तों इस सवाल का कौन सा सही जवाब हो जाएगा? ऑप्शन सी है वो सही जवाब हो जाएगा, यानी सुबोध कुमार जायसवाल हैं जो केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के 28वें महानिदेशक बने हैं। कौन बने हैं? सुबोध कुमार जायसवाल। इसी प्रकार अगला सवाल है, किस राज्य में महिलाओं के लिए सार्वजनिक शौचालय में पीरियड रूम स्थापित किया जाएगा? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी यानी महाराष्ट्र राज्य में महिलाओं के लिए सार्वजनिक शौचालय में पीरियड रूम स्थापित किया गया है। कहाँ किया गया है? महाराष्ट्र राज्य में। इसी प्रकार अगला सवाल है, मध्य प्रदेश में किस राज्य के साथ कैन बेतवा लिंक परियोजना पर समझौता किया है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी यानी मध्य केंद्रीय जल शक्ति गजेंद्र सिंह शेखावत ने मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के बीच कैन बेतवा लिंक परियोजना के लिए समझौता किया है। किस राज्य के साथ और किस राज्य के साथ? मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश राज्य के साथ कैन बेतवा लिंक परियोजना पर समझौता हुआ है। किस राज्य किस राज्य के साथ? मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश। और ये किसने किया था? केंद्रीय जल शक्ति जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने। इसी प्रकार अंतिम सवाल है, किस राज्य ने अमरेली जिले में एक नया बागासागर बागासार प्रांत स्थापित करने की घोषणा की है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी यानी गुजरात राज्य ने अमरेली जिले में बागासार प्रांत स्थापित करने की घोषणा की है। किस राज्य ने? गुजरात राज्य ने। और क्या स्थापित करने की? बागासार प्रांत। और दोस्तों आपको पता है कि राज्य सरकार सरकार ने 26 जनवरी को बागासार और वडिया तालुका को शामिल किया जाएगा। तो दोस्तों ये थे कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट 13 जनवरी 2021 के current affairs के सवाल। उम्मीद करता हूँ ये आपको सभी सवाल ज़रूर याद हो गएंगे। अगर ज़रूर याद हो गए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। और दोस्तों इस वीडियो का पीडीएफ लिंक है वो आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप पीडीएफ के रूप में भी डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों अब है एक लास्ट में अभ्यास सवाल, जिसका जवाब आपको comment बॉक्स में लिखकर बताना है। तो दोस्तों आज का अभ्यास सवाल है, निम्न में से 26 जनवरी की परेड में मुख्य अतिथि के रूप में किस देश के राष्ट्रपति को शामिल करेंगे या किस देश के राष्ट्रपति शामिल होंगे? तो दोस्तों इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है चार ऑप्शनों में से, वो आप अपने comment करके ज़रूर बताइए। सवाल एक बार फिर से देख ले, निम्न में से 26 जनवरी को परेड के रूप में मुख्य अतिथि के रूप में किस देश के शामिल होंगे? तो दोस्तों इनमें से कौन सा सही ऑप्शन है वो आप comment में ज़रूर लिखिए। और दोस्तों आप सभी के धन्यवाद कहना चाहूँगा, क्योंकि आप और आप सभी के सपोर्ट और प्यार की वजह से हमारे आज चैनल पर 5000 सब्सक्राइबर हैं, वो भी पूरे हो चुके हैं। इसलिए आप सभी को तहे दिल से धन्यवाद।